नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करेंगे कोविड 19 की क्या स्थिति है देश में और दुनिया में। पहले चर्चा करते हैं दुनिया के बारे में, क्योंकि अगर हमें हिंदुस्तान की तस्वीर देनी है उसके पहले दुनिया की भी एक झलक देख लेते हैं। दुनिया में अभी इस वक्त 33 मिलियन मतलब 3.3 करोड़ से ज्यादा लोग टोटल केसेस जिसे कहते हैं, टोटल आक्रांत हुए हैं कोविड 19 से, जिसमें हर दिन इस वक्त करीब 2.5 लाख लोग इससे आक्रांत हो रहे हैं। नए केसेस 2.5 लाख हर दिन। सबसे बड़ा हिस्सा नए केसेस में हिंदुस्तान है। आपको हम चर्चा करते आए हैं कि यह चीज करीब पिछले डेढ़ महीने से जारी है कि हम पहला स्थान पे हैं न्यू केसेस की, और इस वक्त 80-90 के बीच में हम भटक रहे हैं, कभी 80 के पास कभी 90 के पास, पर लगता है कि 80-90 के बीच में हमारा फिगर काफी इस वक्त स्टेडी है। अमेरिका का अगर देखें तो वो हमारे पीछे है नए केसेस में, न, जो टोटल केसेस है उस पे हमसे थोड़ा आगे है, पर जिस रफ्तार से हम चल रहे हैं लग तो रहा है कि अक्टूबर हम उसको, अक्टूबर महीने में हम उसको क्रॉस कर जाएंगे। पर देखने लायक जो चीज है कि भारतवर्ष, अमेरिका, ब्राजील, ये तीन मुल्क सबसे आगे है। इसके बाद जितने मुल्क हैं काफी पीछे है। नए केस की, केसेस की संख्या में हम और अमेरिका सबसे आगे है। ब्राजील की संख्या भी इस वक्त 14,000 के लगभग है पर दिन, और फ्रांस, अर्जेंटीना, रशिया, कोलंबिया, ये सब कुछ मुल्क हैं जो हमारे पीछे चल रहे हैं और काफी पीछे हैं, क्योंकि उनकी फिगर 10,000 क्रॉस नहीं कर रही है। दैनंदिन उनकी फिगर इससे काफी कम है। अगर हम देखेंगे कि हिंदुस्तान के बारे में, तो हम बहुत पहले, पहले से बात करते आए हैं कि हिंदुस्तान की जो छवि है अच्छी इसीलिए नहीं है कि हमारा बढ़ोतरी की रफ्तार काफी कांस्टेंट है।
अगर हम डिस्ट्रिक्ट वाइज मैप देखें तो देखेंगे कि वहां पर जो डिस्ट्रिक्ट्स पहले आगे थे, पहले जहां पर काफी फैली थी, वहां पर अभी भी नए केसेस ज्यादा नजर आ रहे हैं। पर जो दिक्कत की बात है कि करीब करीब हर प्रांत में, हर जिले में कुछ ना कुछ केसेस हैं। बहुत कम है कि नए केसेस दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। हमारा डिस्ट्रिक्ट वाइज मैप है, उस पर जाके देख लीजिएगा। टोटल केसेस और न्यू केसेस लगभग उन्हीं डिस्ट्रिक्ट्स में है जहां पर हम टोटल केसेस देख रहे थे, और वहां पर जो केसेस हैं वो अभी तक हमारे काबू में नहीं आए। इसका मतलब नए केसेस तो फैल बढ़ी, जब जिन इलाकों में पहले केसेस थे वहां पर नए केसेस काफी दिख दिखने में आ रहा है, पर जिन जिलाओं में दो महीना तीन महीने पहले केसेस बहुत कम थे वहां भी इसका फैलाव अभी देखने को मिल रहा है। इसका मतलब करीब करीब हर प्रांतों में, हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ ना कुछ केसेस अभी निकल के आ रहे हैं। ये लक्षण यही दिखाता है कि हमारी बढ़ोतरी इस वक्त जारी रहेगी और उसमें कोई खास परिवर्तन नहीं आएगा, जैसे दूसरे मुल्कों में हुआ है कि पहले बढ़ोतरी काफी रही, इसके बाद एक फ्लैटनिंग ऑफ द कर्व जिसे कहते हैं रही, इसके बाद कर्व नीचे की ओर आना शुरू हुआ। हमारे यहाँ हमारे यहाँ ये नहीं हो रहा है। पर आज हम दूसरी चीजों की चर्चा करना चाहते हैं कि जो चीज हम पहले भी बात कर चुके हैं कि जितने हमारे इन्फेक्शंस नजर आते हैं और हकीकत में कितने इन्फेक्शंस रियली रहे। <clears throat> इसमें इकोनॉमिस्ट की एक कैलकुलेशन आई है, मैं उसको आपके सामने रखना चाहूंगा कि जो कहता है कि सरकारें क्यों कोविड नाइन्टीन को गलत समझ रहे हैं, क्यों उस पर काबू नहीं आ पा रहे हैं, कुछ मुल्क कर पा रहे हैं, कुछ मुल्क नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके विश्लेषण में मैं नहीं जाना चाहता हूं, मैं सिर्फ आपके साथ एक चार्ट उनकी शेयर करना चाहता हूं जो आपके सामने है कि सेरो प्रेवलेंस स्टडी जो है उससे क्या निकलता है। सेरो प्रेवलेंस स्टडी है क्या? सेरो प्रेवलेंस स्टडी है कि हमारे शरीर में एंटीबॉडीज कितने दिखने को मिल रहा है। वो उस वो ये बताता है कि हमारे अंदर वायरस आया था और हमारा शरीर के अंदर जो इम्यून सिस्टम है उससे मुकाबला किया। मुकाबला करने के बाद तीन चीज हो सकती है। एक तो है कि आपके कोई लक्षण ना हो, मतलब मुकाबला ऐसा जबरदस्त हुआ कि जो ही जर्म्स, माइक्रोब्स या वायरस आए उस पर हम काबू पा लिए, तो कोई लक्षण बीमारी की हमारे अंदर नजर नहीं आया। ये तो पहला पदक्षेप है और हो सकता है कि काफी पैमाने में लोगों में यही हुआ।
दूसरा है कि लक्षण आए बीमारी की, जो कोविड 19 की सिम्टम्स हो हमारे शरीर में वो दिखाई पड़ा, पर बहुत कम मात्रा में दिखाई पड़ा। और क्योंकि इनिशियल स्टेजेस में अगर ये होता है, जहां पर टेस्टिंग बड़े लिमिटेड थे, जाहिर है कि वहां पर तब टेस्ट नहीं होगी और कम लग अगर थोड़ा बहुत है भी, लोग उसमें घर पे रहेंगे और कुछ कहेंगे नहीं और ठीक भी हो जाएंगे। तीसरी जो संभावना है कि लक्षण काफी नजर आए, टेस्ट हुआ, पता चला कोविड 19 है। ये भी है कि कोविड 19 की टेस्ट क्योंकि पहले ज्यादा मौजूद नहीं था, इसके माने ये है कि इनिशियल फेज में जब हमारे यहाँ मार्च से लेकर मान लीजिए मई जून तक ज्यादा टेस्टिंग हुई नहीं थी, और इसके वजह से जो लोग सेरो प्रेवलेंस से अब जाहिर हो रहा है उनके अंदर जो वायरस थी, और ये तो कम लक्षण थे, ये तो उन्होंने लक्षण को बताया नहीं था, ये तो टेस्ट नहीं कर पाए, तो वो ठीक भी हो गए और सिर्फ उसमें से चंद लोग ही अब उनके हमारे केसेस के रूप में सामने आए कि उनकी टेस्ट हुई और वो पॉजिटिव निकले। तो ये जो है हर मुल्क में करीब करीब यही हुआ है कि कुछ लोग टेस्ट से पता चला कि ये हुए हैं, कुछ लोगों को टेस्ट से टेस्टिंग ही नहीं हुई है और वो जो है टेस्ट कराए ही भी नहीं। तो ये कैलकुलेशन इकोनॉमिस्ट की है कि करीब करीब सेरो प्रेवलेंस, दुनिया में और भी जगहों पे सेरो प्रेवलेंस स्टडीज हुई है जिससे एंटीबॉडी से पता चलता है कि जर्म्स या वायरस आए और उसके बाद उससे मुकाबला शरीर ने किया, बीमारी के लक्षण देखे न देखे। तो उससे जो पता चल रहा है कि लगता है दुनिया में कि 20 से कुछ जगहों पे 100 गुना ज्यादा लोग बीमार थे, या तो उनके अंदर एंटीबॉडीज थी, इसका मतलब जर्म वायरस आया था पर वायरस से शायद कोई बीमारी के लक्षण उनके शरीर में नहीं आया। ये दोनों को अगर मिलाएं तो सेरो प्रेवलेंस स्टडी से जो निकलता है कि जो लोग इन्फेक्टेड थे, मान लीजिए, समझ लीजिए इन्फेक्टेड का मतलब बीमार के लक्षण उनमें नहीं था पर इन्फेक्शन आया था शरीर में, वो शायद 30 मिलियन अगर कंफर्म केसेस आए तो शायद 600 मिलियन एक्चुअली इन्फेक्टेड थे। ये फिगर्स ये नहीं दर्शाता है कि इतने लोग बीमार थे, ये सिर्फ बताता है इतने लोगों के अंदर एंटीबॉडीज हैं और बीमार शायद अगर 30 मिलियन कंफर्म केसेस है, क्योंकि टेस्टिंग कम रही, बाद में ज्यादा हो रही है, तो उससे शायद 5 गुना लोगों के अंदर लक्षण बीमारी की थी पर टेस्ट नहीं हुआ था, इसीलिए कंफर्म नहीं है। ये फिगर्स की कोई गारंटी नहीं है क्योंकि जो बीत गया समय उसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते। पर इससे एक चीज निकलता है कि हमारे जो डेथ रेट की देखते हैं कि अब बेहतर हो रहा है पहले से। पहले 3 महीना जितने लोग मरे थे केसेस टू फेटलिटी रेशियो जिसे कहते हैं, केस टू फेटलिटी रेशियो, कितने लोग बीमार पड़े जो हम जानते हैं, जिनके टेस्ट पॉजिटिव निकला, उनमें से कितने लोगों की मौत हुई, वो फिगर्स काफी हाई था, इस वक्त घट रहा है। तो ये घटने का एक वजह ये भी है कि अब टेस्ट ज्यादा हो रहा है, हम कंफर्म टेस्ट की संख्या बढ़ गई है, इसीलिए केस टू फेटलिटी रेशियो थोड़ी सी बेहतर हो रही है, क्योंकि अगर 10 केस पहले डिटेक्ट होता था 20 में से, मान लीजिए अब 20 डिटेक्ट हो रहा है। 20 डिटेक्ट होने का मतलब है कि जो पहले 10 केस सीरियस केसेस में ही मौत होती है, उनकी शनाख्त हुई थी कि ये लोग बीमार हैं, तो अब वहां पर 20 हो रहा है, तो डेथ उसमें से 10 में से अगर एक हो, 10% डेथ हो, तो अब 20 में से एक हो जाएगा, 5% हो जाएगा। तो डेथ रेट की जो दुनिया भर में हम देख रहे हैं, डेथ रेट कम हो रहा है, इसका वजह यही है कि शायद हमारी इस वक्त टेस्टिंग ज्यादा पैमाने पे हो रहा है, शायद नहीं, खैर हो ही रहा है, हम देख ही रहे हैं हिंदुस्तान में भी, और इसके वजह से हमारी जो लोगों को हम पकड़ पा रहे हैं बीमार हैं, उनका संख्या बढ़ रही है, और इसीलिए केस जो है वो ज्यादा नजर आ रहे हैं, इसलिए केस टू फेटलिटी रेशियो, मौत जो हो रही है उनमें से उनका संख्या, उसका रेशियो अच्छा नजर आ रहा है पहले से। दूसरी बात है, इस वक्त हम जानते हैं कि ऐसे दवाइयों हमारे पास हैं जिससे जो सीरियस केसेस है उनको हम ज्यादा अच्छी तरह टैकल कर पा रहे हैं। अब पहले बहुत जल्दी ऑक्सीजन कम होने की वजह से जब ब्लड में ऑक्सीजन कम दिखाई पड़ता था, हम उनको वेंटिलेटर में बहुत जल्दी डाल देते थे। ये अगर हम देखें तो हमारी इस वक्त टेस्ट ज्यादा होने के वजह से भी हमारा ये फिगर्स निकल रहे हैं कि test case to fatality ratio improve कर रहा है, और इसीलिए इंप्रूव कर रहा है, हम इस वक्त दवाइयों और उनकी केयर की भी बारे में काफी जानकारी पा चुके हैं। सीरियस केसेस को डेक्सामेथासोन दे रहे हैं और कॉर्टिकोस्टेरॉइड दे रहे हैं, जिसकी इन्फ्लेमेशन लंग की वो कम हो रही है, इसके वजह से भी काफी डेथ रेट्स कम हुए हैं। और पहले हम वेंटिलेटर में बहुत तुरंत डाल देते थे अगर ब्लड में ऑक्सीजन की कमी नजर आती थी, तो अब जो है हम वेंटिलेटर में थोड़ा बाद में डालते हैं, और वेंटिलेटर में डालने के बाद भी डेक्सामेथासोन वगैरह इन सब चीजों को डालने से उनकी भी डेथ रेट कम हो रही है। एक तो है कि हमारी केयर इंप्रूव कर चुकी है क्योंकि हमारी जानकारी बढ़ी है। वैज्ञानिक शोध का ये तो फायदा है कि उससे हमारी जानकारी बढ़ी है, खास तौर से जो बीमार हैं उनकी कैसे टैकल करें उस पर हमारी काफी फायदा हुआ है इस वक्त हमारे जो वैज्ञानिक शोध हुए हैं। और उस पर कुछ ब्लड क्लॉटिंग की भी काफी लोगों की हो रही थी, उसकी भी हम बीमार दवाई दे रहे हैं। तो इन सब चीजों के डेथ रेट कम हुआ है। दूसरी और एक बात है, जो पहले लोग नज़रअंदाज कर रहे थे कि पहले जो यंग लोग थे, क्योंकि उनकी सिम्टम्स बहुत कम थी, उनकी टेस्टिंग नहीं हो रही थी। टेस्ट अगर कराना है तो ज़्यादा जो बीमार है उन्हीं की टेस्टिंग हो रही थी। यहाँ पर अब क्योंकि टेस्टिंग बढ़ी है तो, तो अभी भी यंग लोगों की भी टेस्टिंग हो रही है। इसीलिए यंग लोगों की संख्या अगर टेस्ट ज़्यादा होता है तो भी डेथ रेट कम होता है, क्योंकि अभी तक जो आंकड़े हमारे सामने में यंग लोगों की डेथ रेट काफी कम है, 0.1% के लगभग है, जबकि डेथ रेट जो 80 के ऊपर है करीब 10% तक पहुंच रहा है। इसका मतलब कि जो बीमार पड़ते हैं उसमें अगर टेस्टिंग में काफी यंग लोग होते हैं तो भी आपका केस फेटलिटी रेशियो इंप्रूव करेगा। और ये बात हम पहले भी हमारे मुल्क के बारे में जिक्र कर चुके हैं कि हमारा death case to fatality ratio दूसरे मुल्कों से अच्छा होना ये भी साबित करता है कि यंग पॉपुलेशन। आज तीसरी बात पे आते हैं आज के विषय की, कोविड नाइन्टीन के बारे में, कि हमारे यहाँ, सिर्फ हमारे यहाँ नहीं पूरे दुनिया में जब तक वैक्सीन नहीं आएगा तब तक ये बीमारी चलेगा। हम इस पे बहुत सारी चीज कर सकते हैं, उसकी चर्चा हम लगातार करते आए हैं। जब तक हमारे यहाँ वैक्सीन नहीं आएगा तब तक हम इस बीमारी पे विक्ट्री, विजय हासिल नहीं कर पाएंगे, तो साफ है। तो अब देखिए वैक्सीन का क्या हिस्सा, हिसाब किताब है। हम इस बात पे चर्चा नहीं करेंगे वैक्सीन सक्सेसफुल होगा नहीं होगा, हम मान के चल रहे हैं क्योंकि इस वक्त करीब 10 वैक्सीन फेज 3 ट्रायल में है, आखिरी फेज जो ट्रायल है उसमें है, जिसमें बड़े पैमाने पे टेस्ट किया जाता है। उसमें अमेरिकी वैक्सीन है, ऑक्सफोर्ड वैक्सीन है, जर्मन वैक्सीन है, चाइनीज वैक्सीन है, रशियन वैक्सीन भी है। तो बहुत सारे वैक्सीन इस तरह से है और उसमें हिंदुस्तान की भी फेज 1 फेज 2 ट्रायल्स में इस, इस वक्त 2 वैक्सीन है जो कि हम उसमें फेज 1 फेज 2 ट्रायल्स कर रहे हैं। तो ये देखते हुए और क्योंकि और भी 140 एक वैक्सीन आपकी ट्रायल्स पे अभी नहीं आए, 40 वैक्सीन इस वक्त फेज 1 फेज 2 फेज 3 ट्रायल्स पे है और 140 वैक्सीन लगभग डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अभी भी वो लेबोरेटरी स्टेज में है आपका, या एनिमल ट्रायल्स के स्टेज पे है, आपके क्लिनिकल ट्रायल्स जिसमें इंसान पे टेस्ट होता है वो नहीं हुआ है। पर ये अगर हम देखें कि अभी तक जो ट्रायल्स की जो छवि आ रही है उससे साफ है कि वैक्सीन कामयाब होगा। हो सकता पहला रेंज ऑफ वैक्सीन जो आ रहा है हमारे इतना ज्यादा कामयाब ना हो क्योंकि उसका मान भी थोड़ा सा नीचे रखा गया है, पर 50% सक्सेस रेट इन वैक्सीन में होगा और कम से कम 6 महीने से 1 साल लगता है इम्यूनिटी इससे मिलेगा हमें। पूरे जिंदगी भर तो नहीं मिलेगा, हो सकता है 2 साल 3 साल, हो सकता है 1 साल तक मिलेगा, ये मुमकिन है। पर सवाल मैं दूसरा उठाना चाहता हूं कि अगर वैक्सीन आया सक्सेसफुल हुआ, मान लीजिए एस्ट्राजेनेका, जिसके सीरम इंस्टीट्यूट पुणे से जिसकी एक एग्रीमेंट है, वो वैक्सीन उत्पादन करना शुरू कर दिए हैं इस बेसिस पे कि शायद सक्सेसफुल हो जाए, और जब सक्सेस होगा तो उनके पास उत्पादन किए हुए वैक्सीन होनी चाहिए। तो ये वैक्सीन हमारे मुल्क में पूरे जनता को देने के लिए, मान लीजिए पूरे दे भी ना, एक सौ करोड़ को दे, एक करोड़, एक सौ तीस करोड़ हमारी पॉपुलेशन है, सौ करोड़ लोगों को दे, मान लीजिए सेवेंटी परसेंट लगभग हम इसको वैक्सीनेट करें, और उसमें क्योंकि thirty five percent, fifty percent success rate, मतलब पैंतीस परसेंट लोग इस पे इम्यूनिटी मिल जाएंगे और पंद्रह बीस परसेंट ऐसे ही इम्यूनिटी शायद हो चुका है तब तक बीमारी के वजह से, तो शायद हम हर्ड इम्यूनिटी जिसे कहते हैं उतना तक पहुंच जाएंगे और बीमारी धीरे धीरे कम होता जाएगा हिंदुस्तान में। तो एक वैक्सीन अगर हमको सौ करोड़ लोगों को देना पड़े तो सोचिए क्या क्या स्टेप्स लेने पड़ेंगे। पहले तो है ऑक्सफोर्ड वैक्सीन टू शॉट वैक्सीन है, मतलब दो बार देनी पड़ेगी, एक बार नहीं। तो हमें सौ करोड़ डोज नहीं, हमें दो सौ करोड़ डोज चाहिए। तो एक डोज का खर्चा क्या है, जो सुनने में आ रहा है कि तीन डॉलर पर डोज, इसका मतलब दो सौ पच्चीस रुपया के लगभग पड़ता है। तो तीन डॉलर मतलब दो डोज पे छह डॉलर हो जाएगा। छह डॉलर को मल्टीप्लाई कीजिए आप सौ करोड़ लोग, और दो बार देने का मतलब दो सौ करोड़ डोज हमें चाहिए। उसका कीमत जरा देखिए तो करीब साठ हजार करोड़, सत्तर हजार करोड़ उसका खर्च आता है। ये तो सिर्फ वैक्सीन का कॉस्ट है। जैसे सीरम इंस्टीट्यूट ने उसको अस्सी हजार कहा है, तो अस्सी हजार करोड़ की इंतजाम सरकार कर रही है या नहीं, इसका सवाल उन्होंने अदर पूनावाला जो सीरम इंस्टीट्यूट की मालिक है उन्होंने उठाया है। पर मैं दूसरा बात आपके सामने रखना चाहूंगा कि वैक्सीन काफी नहीं है। वैक्सीन देने के लिए जो पोलियो ड्रॉप्स हो या हमारा फ्लू वैक्सीन होता है, उसको कहते हैं आपका एक रेफ्रिजरेशन, उसको टेम्परेचर, कम टेम्परेचर उसमें उसको उसमें रखने की जरूरत है। और जब आप वैक्सीन चलना शुरू करेगा एक शहर से, यहाँ उत्पादन हुआ वहां से, इस वक्त मान लीजिए पुणे से, तो पूरा जब तक आप इंजेक्ट नहीं करेंगे शरीर में, उसको दो से आठ डिग्री टेम्परेचर के अंदर रखना पड़ेगा। अगर वो टेम्परेचर नहीं में नहीं रखे आप तो वैक्सीन कामयाब नहीं होगा। इसको कहते हैं कोल्ड चेन। पोलियो वैक्सीन के लिए हमारे यहाँ कोल्ड चेन बनाया है हमने, ताकि वैक्सीन लोगों के पास पहुंचे कोल्ड चेन के जरिए। पर उसमें अभी तक हम जो पल्स पोलियो कैंपेन करते हैं वो ओरल ड्रॉप्स होता है, वो रिलेटिवली आसान है। तो एक सौ तीस मिलियन अर्थात तेरह करोड़ लोग बच्चों को हम देते हैं हर साल। यहाँ पर आपको सौ करोड़ की बात कर रहे हैं और वो भी दो बार देने की बात कर रहे हैं। एक देंगे, इसके चार या छह हफ्ते बाद आपको सेकंड डोज देना पड़ेगा। तो एक तो कोल्ड चेन की प्रॉब्लम है, कहाँ इसको प्राप्त कराएंगे, कहाँ ये वैक्सीन लोगों को मिलेगा, कहाँ लोग शॉट्स लेंगे। दूसरी बात जो है कि उनको ट्रैक करना पड़ेगा, क्योंकि एक शॉट से काफी नहीं है, दूसरा शॉट भी उनको देना पड़ेगा। काफी कॉम्प्लेक्स चीज है, आसान नहीं है। पोलियो करने में हमें 10-15 साल लग गए थे कोल्ड चेन एस्टैब्लिश करके, और उसमें सिर्फ 13 करोड़ लोगों की बात कर रहे हैं। तो ये कोल्ड चेन और जो वैक्सीनेशन सेंटर्स, ये सब की इंतजाम सरकार करने के लिए क्या कर रही है, इसके बारे में कोई चर्चा अभी तक पब्लिकली हुआ नहीं है। जरूर कुछ ना कुछ सरकार सोच सरकार में होगा। सुनने में आ रहा है कि उन्होंने ये सब सप्लाई चेन की बात जिक्र कर रहे हैं, पर सप्लाई चेन की बात कहाँ तक पहुंची है, क्या स्टेट गवर्नमेंट जिनको ये एक्चुअली शिरकत करना है उनको मालूम है क्या, ये सवाल हमारे सामने खड़ा हुआ है। और ये हमारी सवाल सिर्फ नहीं है, अमेरिका में भी जब कहना शुरू किए कि अभी वैक्सीन देने का तुरंत इंतजाम करना चाहिए, स्टेट सरकार, वहां की जो स्टेट सरकार है उन्होंने कहा हमको तो कुछ आपने बताया नहीं, हम कैसे इसके इंतजाम एक दिन में करेंगे। और कुछ वैक्सीन ऐसे हैं, हमारे तो ऑस्ट्राजेनेका वैक्सीन की हम जिक्र कर रहे थे, उसका तो 2 से 8 डिग्री है। भारत बायोटेक का वैक्सीन भी वही उसी प्रकार का है। रशिया की गमालिया वैक्सीन जो रेड्डी लैब के साथ सांड अभी एक एग्रीमेंट हुआ है, वो भी वैक्सीन एडेनोवायरस बेस्ड वैक्सीन है, तो वो भी लगता है वही टू शॉट वैक्सीन है, वो भी ऑस्ट्राजेनेका जैसा ही, उसका भी 2 से 8 डिग्री है। पर अगर फाइजर की वैक्सीन या मॉडर्ना वैक्सीन सफल होता है तो इन वैक्सीन की कोल्ड चेन 70 से 80 degree negative, minus seventy to minus eighty degree centigrade, वो कोल्ड चेन हमारे लिए बनाना संभव नहीं है। तो कुछ वैक्सीन को हम इस्तेमाल करेंगे और दूसरे वैक्सीन अगर सफल हुए, ये वैक्सीन अगर सफल नहीं हुए तो हमारा इतना आसान काम नहीं होगा सबको वैक्सीन वैक्सीनेट कराना। पर सोच लीजिए कि एडिनोवायरस वेक्टर जो वैक्सीन की बात हो रही है, कैनसाइनो की इनएक्टिव वायरस की बात हो रही है, भारत बायोटेक की इनएक्टिव वायरस वैक्सीन की बात हो रही है, इन सब वैक्सीन अगर सफल हुए तो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि हमें पहला डोज मिले 100 करोड़ डोज, दो शॉर्ट वैक्सीन में 200 करोड़ डोज, और आम जनता तक इसको पहुंचाना और लोगों को वैक्सीनेट करने की जरूरत है। एक बहुत बड़ा चैलेंज है। 80 करोड़ की बात अदर पूनावाला ने की है, पर हमारे हिसाब से अगर कोल्ड चेन को इंक्लूड करे, जो वैक्सीनेशन सेंटर्स की खर्चा इंक्लूड करे, उसकी जो पूरी इंतजाम करनी है, अगर उसको देखे तो खर्चा इससे कम से कम 3 गुना या चौगुना होगा और उसकी पूरी तैयारी सरकार को करनी पड़ेगी। और सरकार इसको, केंद्रीय सरकार इसको स्टेट गवर्नमेंट्स पे ना थोपे, क्योंकि कहेंगे तो स्टेट तो कॉन्करेंट सब्जेक्ट है, स्टेट इसको देखे। तो जिस तरह से स्टेट गवर्नमेंट्स को उन्होंने बोझ जीएसटी से लेकर हर चीज का बोझ थोपा है, तो वह चीज इस पे ना करें, क्योंकि ये अगर करेंगे तो इकोनॉमी खोलने की जो कोशिश कर रहे हैं वो कामयाब नहीं होगी। जब तक आप इस बीमारी पे विजय नहीं कर पाएंगे, जब तक इस बीमारी देश में रहेगा, तब तक इकोनॉमिक नॉर्मलसी वापस नहीं आ सकती है। वो दुनिया की स्थिति देखिए, मुल्कों की स्थिति देखिए, तो यह तो साफ है। तो इसीलिए आज हमने यही चर्चा की कि वैक्सीन की जरूरत है, क्योंकि उसके बिना हम इस बीमारी से, बीमारी के बाहर नहीं आ पाएंगे, बीमारी के दायरे से मुक्त नहीं हो पाएंगे। पर उसके लिए जो परिकल्पना, परियोजना करनी है, उसको जिस तरह से करनी चाहिए वो नजर नहीं आ रहा है इस वक्त। एटलीस्ट पब्लिक इसके बारे में कोई चर्चा नहीं है। और यही आज का मूल विषय है कि अब एक तरह से तो सरकार हार ही चुकी है यह कह के कि अनलॉकडाउन की प्रक्रिया पे हम चल रहे हैं। अब बीमारी की बात करना करीब करीब छोड़ ही दिए हैं, सिर्फ इतना ही कह रहे हैं कि लॉकडाउन से बहुत फायदा हुआ था और उसके कुछ मॉडलिंग आंकड़े दिखाना चाहते हैं, जबकि हर रोज हमारी संख्या बढ़ती जा रही है। तो एक तरह से उन्होंने वहां पर अपना हाथ खड़े कर दिए हैं कि इसका हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। अब सिर्फ वैक्सीन ही हमारा आशा है इसको कंट्रोल करने के लिए। उसके लिए क्या तैयारी करेंगे और वहां पर भी इस तरह हाथ खड़े कर देंगे, ये सवाल हमारे सामने है। आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा NewsClick और हमारे दूसरे विषयों पर भी हम जो बातचीत करते हैं आपके साथ उसको जारी रखिएगा।